गाइस अगर मैं इसके बैक पैनल की बात करूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको इसका एक फ़ैन देखने को मिल जाएगा, जो दोनों चैनल का अलग अलग है, सेपरेट है। ये इस चैनल का और ये इस चैनल का, दोनों चैनल का आपको दोनों फ़ैन देखने को मिल जाए जो काफ़ी अच्छे हैं। और कुछ मेंशन भी किया हुआ है उसके ऊपर Nx Audio और उसका आउटपुट इनपुट जो भी इसका वैल्यू है वो भी एम्पेयर के साथ में इसके ऊपर मेंशन किया होता है कि इन फ्यूचर अगर पंखा ख़राब भी हो तो आपको सेम वैल्यू का पंखा मिल जाए। और उसके बाद अगर हम यहाँ पे इसके इनपुट सेक्शन की बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको बैलेंस भी मिल जाएगा, अनबैलेंस भी मिल जाएगा। आप यहाँ पे सीधा अपने जो मेल फीमेल एक्सएलआर लीड आती है उसके साथ भी आप इसको चैनल बी को चैनल ए को कनेक्ट कर सकते हो। आप सिंगल ए में भी डाल के पूरा एम्पलीफायर को रन करवा सकते हो। आ, आप उसको पैरेलल मोड है इसमें, आप देख सकते हो जैसे स्टीरियो मोड है, अभी सबके ऊपर हम बात करेंगे। तो स्टीरियो मोड के ऊपर फिर आपको दोनों के अंदर इसको इनपुट देना पड़ेगा। और उसके अलावा यहाँ पे आप जैक पिन के माध्यम से अनबैलेंस भी यहाँ पे इसको कनेक्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ट्वेंटी के बैलेंस लिखा हुआ है और टेन के अनबैलेंस लिखा हुआ है, इनपुट इम्पिडेंस लिखा हुआ है, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा इसको समझाया हुआ है। तो दोनों ऑप्शन आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद में बात करें तो यहाँ पे आपको इसके बहुत सारे स्विच देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको इसका सीरियल नंबर भी, और सबसे बड़ी बात है ये एम्पलीफायर आपको ऑनलाइन इसमें वारंटी आप ले सकते हो। तो वो कैसे होगा मैं आपको आगे वीडियो में बता दूंगा, तो वीडियो में बने रहिए आप। यहाँ पे आप देख सकते हो क्यूसी पास लिखा हुआ है। और सबसे पहले अगर मैं इसकी बात करूँ तो सबसे पहले आप देख सकते हो ग्राउंड का स्विच है जो ऑफ और ऑन है, ऑफ किया हुआ अभी। और जो मोड है वो ब्रिज है, स्टीरियो है और पैरेलल है। तो अभी स्टीरियो के ऊपर है इसका स्विच, तो आपको दोनों चैनल में इसमें इनपुट देना पड़ेगा। और उसके बाद में हम बात करें तो यहाँ पे आपको लिमिटर का स्विच देखने को मिल जाएगा, ऑफ और ऑन। अभी ऑन किया हुआ है ताकि अपना स्पीकर डैमेज नहीं हो। ऑफ रहने में मोस्टली एम्पलीफायर ज़्यादा अपना आउटपुट देता है, तो उस चक्कर में जो बेस होता है वो में भी ज़्यादा निकलता है, उस चक्कर में आपके स्पीकर डैमेज होने की संभावना रहती है। तो एक प्रकार से मैंने इसको अभी ऑन किया हुआ है। उसके बाद में आपको यहाँ पे सेंसिटिविटी का स्विच देखने को मिल जाएगा। जैसे आप देख सकते हो इसमें जो वैल्यू है वो zero point seven seven five है, वन पॉइंट ज़ीरो है और वन पॉइंट फोर फोर है। तो अभी मैंने इसको सेंटर में किया हुआ है वन पॉइंट पे। अगर मैं इसमें अगर अनबैलेंस लगाऊंगा तो मैं इसको ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव सेवन सेवन फाइव वी पे कर दूँगा। और अभी अगर मैं इसमें अगर बैलेंस्ड या ये यूज़ करूँगा तो फिर मैं इसको सेंटर में रखा हुआ है अभी मैंने। तो जैसे आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़िल्टर के अंदर, लो पास, बाईपास और हाई पास। बाईपास के ऊपर रहेगा तो आपका जो लो फ्रिक्वेंसी और जो हाई फ्रिक्वेंसी है वो दोनों बराबर आएगी। अगर लो पे कर दोगे तो आप इसमें बेस रन करो तो उसमें आपको लो पास मतलब जो लो फ्रिक्वेंसी है वो ज़्यादा देखने को मिलेगी। और अगर हाई पे कर दोगे तो आप हाई के ऊपर अपने लाइन पे चला सकते हो, अपने टॉप चला सकते हो। अगर आपको वैसे अगर आपको टॉप चलाना आप सेंटर में रखिए, और अगर आप क्रॉस ओवर यूज़ कर रहे हो तो फिर आप उसके ऊपर भी आप सेंटर में रखिए, अदरवाइज आप हाई पास पे करोगे तो आपको ज़्यादा ट्रेबल ज़्यादा मीट देखने को मिलेगा, जो आपके लाइन के लिए बहुत बेस्ट रहने वाला है। तो मैं भी अगर आप क्रॉस ओवर नहीं भी यूज़ करोगे तब भी ये आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। उसके बाद में बात करें तो यहाँ पे आपको एक वारंटी की सील देखने को मिलेगी, जो अपने को ब्रेक नहीं करनी है। उसके बाद में सीरियल नंबर का ये आपको क्यूआर कोड देखने को मिल जाएगा, उसके नीचे लिखा हुआ ये मेड इन चाइना आपको देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर आपको जो आपका स्पीकर कनेक्शन का जो पार्ट है वो देखने को मिलेगा। चैनल ए का स्पीकर आप यहाँ पे डाल सकते हो, चैनल बी का यहाँ पे डाल सकते हो। और बहुत अच्छे से समझाया हुआ है इसके अंदर, आप इसको पढ़ के अपना स्पीकर बना सकते हो और देख सकते हो कैसे लिखा हुआ है, ब्रिज में आपको कैसे यूज़ करना है, चैनल ए और चैनल बी में आपको कैसे यूज़ करना है, ये सब अच्छे से आप पढ़ के इसका यूज़ कर सकते हो। अगर सपोज आपके पास स्पीकर नहीं है तो आप सीधा इस टर्मिनल में सीधा आपके वायर लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। इसमें आपको प्लस माइनस देखने को मिल जाएगा दोनों चैनल के सेपरेट अलग अलग, ये बी और ये ए, तो कोई टेंशन वाला विषय नहीं है। तो ये भी आपको एक बहुत अच्छा ऑप्शन कंपनी की तरफ से आपको इस एम्पलीफायर में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अपना आप सीधा वायर लगा सकते हो, प्लस कौन सा है, ब्रिज के ब्रिज मोड में यूज़ करोगे तो कैसा होगा, वैसे बी चैनल का प्लस ये है, माइनस ये है, ए चैनल का प्लस ये माइनस ये है, तो बहुत ईजी है, कोई हार्ड नहीं है। उसके बाद में बात करें तो यहाँ पे आपको इसका फ्यूज़ देखने को मिल जाएगा और उसकी एक वैल्यू भी आपको देखने को मिल जाएगी, कितनी वैल्यू मैं आपको करीब से दिखाने की कोशिश करता हूँ। आप जैसे देख सकते हो फ्यूज़ 230 और उसके अलावा 20 एम्पियर का फ्यूज़ आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा यहाँ पे आपको इसका पावर सप्लाई का सॉकेट देखने को मिल जाएगा। आपको इसके अंदर केबल डालना पड़ेगा जो कंपनी अपने एम्पलीफायर के साथ में फ्री में देती है। तो एसी इनपुट 230 वाट बाई 50 से 60 हर्ट्ज तक लिखा हुआ है, तो कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पे आप इसका इनपुट सेक्शन जो पावर सप्लाई का वो देख सकते हो। और इस तरफ आप फ़ैन देख सकते हो, फ़ैन के स्क्रू है, फ़ैन का जाली है। तो पीछे का जो सेक्शन था वो मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दिया है। दोस्तों अगर मैं इसके फ्रंट पैनल की बात करूँ तो यहाँ पे आप इसको देख सकते हो, इसके हैंडल आपको देखने को मिल जाएंगे जो आपको फ्लाइट केस में बाद में लगाने में बहुत काम आएंगे। और उसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको N X audio R X four thousand चार हज़ार वाट का एम्पलीफायर है, एन एक्स ऑडियो लिखा हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हो। और उसके अलावा यहाँ पे आपको पावर ऑन ऑफ का स्विच देखने को मिल जाएगा। और उसके अलावा यहाँ पे आपको प्रोटेक्ट, पावर और प्रोटेक्ट दोनों चैनल का आपको सेपरेट देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद में यहाँ पे आपको उसका इसका नीचे का पूरा ग्रिल, फ्रंट ग्रिल देखने को मिल जाएगा वेंटिलेशन के लिए, ताकि आपका एम्पलीफायर कूल रहे। और उसके बाद में अगर हम यहाँ पे मेन इसके आउटपुट की बात करें जो अपने मेन वॉल्यूम्स है, सॉरी। तो यहाँ पे आपको चैनल ए चैनल बी में अगर आप minus seven D B, minus five D B, minus three D B, minus one D B and peak last आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे वही आपको सेम इसमें इस तरफ देखने को मिल जाएगा चैनल ए चैनल बी, और यहाँ पे भी आपको बाई एन एक्स ऑडियो का ब्रांड टैग देखने को। ये इतने सारे ब्रांड टैग देखने के बाद में, और जो आपको मैं बताऊंगा कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वारंटी के साथ में, तो ये अगर आपको कंप्लीट हो जाए और आपके इस एम्पलीफायर के साथ में अगर आपको बिल मिला है तो श्योरिटी आपका एम्पलीफायर ओरिजिनल आपको मिला है। अगर ये सब नहीं हो तो समझ लीजिए आपका एम्पलीफायर आपको कोई डुप्लीकेट मिला है या फिर और भी कोई कहानी हो सकती है। और यहाँ पे आप इसके वॉल्यूम नोब्स देख सकते हो जो काफ़ी अच्छे हैं। ये चैनल ए का हो गया और ये चैनल बी का हो गया, जो काफ़ी अच्छे हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त djsanjayjoshi और आज फिर से आपका हमारे YouTube channel MUSICIAN SANJAY JOSHI में स्वागत है। गाइज, आज के टाइम में अगर हम चाहे कितने भी पुराने साउंड वाले हैं, चाहे अपने को पाँच साल हुआ है, सात साल हो, दस साल हुआ है, बट जब हम एक मार्केट में एक एम्पलीफायर लेने के लिए निकलते हैं तो सबसे दिमाग में काफ़ी सारे सवाल घूमते रहते हैं कि कौन सा एम्पलीफायर लूँ। चाहे हम पहले से अपने को काफ़ी कंपनियों के एम्पलीफायर पे विश्वास रहता है, बट हम कुछ सोचते कुछ नया ले, कुछ नया यूज़ करें, तो बहुत सारी समस्या सामने आती है, बहुत सारे एम्पलीफायर सामने आते हैं, बहुत सारी कंपनियों के एम्पलीफायर सामने आते हैं। तो हर बार एक नई समस्या उत्पन्न होती है जब हम एक नया एम्पलीफायर लेने के लिए मार्केट में निकलते हैं। तो दोस्तों, मैं किस लिए बैठा हूँ, मैं आप सभी को साउंड के बारे में जानकारी देता हूँ। मैं काफ़ी एम्पलीफायर के बारे में मैंने वीडियो बनाए हुए हैं। आज का जो वीडियो वो है NX Audio company के R X four thousand amplifier के बारे में है। गाइज, अगर मैं इसके ओम्स आउटपुट कंप्लीट की बात करूँ तो यहाँ पे आपको दो ओम्स का स्टेबल 1550 वाट देखने को मिल जाएगा प्रत्येक चैनल पे। चार ओम्स के ऊपर आपको 1150 वाट देखने को मिल जाएगा और आठ ओम्स के ऊपर आपको 700 वाट देखने को मिल जाएगा। गाइज, अगर मैं इस एम्पलीफायर के ब्रिज मोड की बात करूँ तो ब्रिज मोड के ऊपर आपको यहाँ पे आठ ओम्स के ऊपर आपको यहाँ पे 2000 वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा और चार ओम्स के ऊपर आपको यहाँ पे 2800 वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा, जो काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज मैंने आपको एक अच्छा एम्पलीफायर बताया कि नहीं बताया, ताकि मुझे भी बहुत हैप्पीनेस आप लोगों की तरफ से मिले। प्यार तो आप लो-, सभी लोगों को मुझे मिलता ही है और इसी तरह मैं आपको और इन फ्यूचर साउंड के बारे में अच्छी अच्छी जानकारी प्रोडक्ट के बारे में देता रहूँ। मैं आपको एक बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर आज सजेस्ट करूँगा कि आपको सबसे बड़ी बात तो खुशी वाली ये है कि ये एम्पलीफायर वेरी लो वोल्टेज में भी चलने वाला है, क्योंकि इसके जो मैनुअल है उसके ऊपर लिखा हुआ है और मैंने भी इसको अभी काफ़ी यूज़ किया है, काफ़ी प्रोग्राम से नियर बाई दस से बारह बुकिंग मैंने इसको लेने के बाद निकाली है। उसके अलावा अगर मैं इसके ओम्स स्टेबल की बात करूँ तो ये टू ओम्स स्टेबल है। आज हम एम्पलीफायर लेते हैं तो उसमें सिर्फ फोर ओम्स और एट ओम्स ही आता है, पैसा भी पूरा लगता है बट मज़ा नहीं आता, काफ़ी बार अपने को टू ओम्स में भी चलाना पड़ता है। तो ये एम्पलीफायर टू ओम्स स्टेबल है। आप में से जो भी लोग, जो भी साउंड वाले भाई अगर इस एम्पलीफायर की इस सीरीज़ को यूज़ करते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये एम्पलीफायर कैसा लगता है और ये बजट वाला एम्पलीफायर है कि नहीं है, और आपने कितने रुपए में लिया, आपने कहाँ से लिया, आपके पास ओरिजिनल है कि नहीं है, और सबसे बड़ी बात कि इस एम्पलीफायर के साथ में आपका एक्सपीरियंस कैसा है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। तो अगर मैं इसके ओम्स आउटपुट की बात करूं दोस्तों तो आप जैसे देख सकते हो 1550 वाट इसमें ओम्स आउटपुट है दो ओम्स के ऊपर पर चैनल पे। मतलब आप अपने 400 400 वाट के नियर बाई अगर आपके पास टॉप है तो 400 400 800 1600 1600 वाट नियर बाई आप अपने एक चैनल पे लगा सकते हो, एक चैनल पे भी 1600 लगा सकते हो। अगर उससे ज़्यादा आप लगाते हो तो एम्पलीफायर दबने की, एम्पलीफायर खराब होने की संभावना रहती है। आप कम लगा सकते हो बट नियर बाई भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। मैं लगाता हूँ तीन सौ तीन सौ वाट के भी टॉप लगा सकते हो, बारह सौ वाट होगा प्लस एच एफ होगा और चार सौ चार सौ वाट के भी टॉप लगा सकते हो। उसके अलावा आप अपने मॉनिटर लगा सकते हो। अगर इसी वाटेज में अगर आप चार ओम्स के ऊपर अपने पाँच सौ पाँच सौ वाट के मॉनिटर लगा सकते हो, दो ओम्स के ऊपर आप अपने 1200, 1500 वाट, 1600 वाट तक के मॉनिटर लगा सकते हो एक चैनल के ऊपर, एक चैनल के ऊपर अपने टॉप चला सकते हो। आप अपने दोनों चैनल के ऊपर लाइन रे चला सकते हो। सबसे बड़ी बात, सपोज आपका एक लाइन रे 500 वाट का है या 600 वाट का है तो आप इसके अंदर एक एक चैनल पे दो दो लाइन रे चार ओम्स पे चला सकते हो। अगर आपका लाइन रे सपोज 200 वाट का है तो उसी तरह आप अपने एक एक चैनल पे चार चार लाइन रे चला सकते हो विद एच के साथ में। तो कहने का मतलब लाइन रे भी चलेगा, टॉप भी चलेगा, आपके मॉनिटर भी चलेंगे। इवन अगर आपके कोई सिंगल बेस चला रहे हो, क्योंकि बेस के लिए मैं आपको वैसे सजेस्ट तो नहीं करूँगा, बट अगर कभी इंडोर के अंदर अपना एम्पलीफायर यूज़ यूज़ करते हो तो आप इसके साथ में अपने कोई सिंगल बेस या डबल बेस भी इस वाटेज के अनुसार हज़ार बारह सौ वाट के चला सकते हो अगर आप इंडोर में यूज़ कर रहे हो। बट मैं आपके लिए बेस के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा, ये आपका एम्पलीफायर आपके लिए टॉप लाइन रे मॉनिटर के लिए बेस्ट रहने वाला है। अगर आपको बेस चलाना तो आप इसी कंपनी के NX Audio company के एम टी सीरीज़ के ऊपर जाइए, जो काफ़ी अच्छा सीरीज़, जो काफ़ी ज़्यादा बिकने वाला सीरीज़ है। उसके एम टी सोलह जीरो एक, एम टी अठारह जीरो एक, एम टी बाईस जीरो एक, एम टी बारह जीरो एक सबसे ज़्यादा बिकने वाले एम्पलीफायर है, जो मार्केट में सबने तहलका मचा के रखा है। और दोस्तों मैं कह रहा हूँ आपको, अगर आपको बेस चलाना है तो आप उस सीरीज़ पे चाहिए, अगर आपको टॉप लाइन में मॉनिटर चलाना है तो आप इस सीरीज़ पर आइए। सबसे बजट वाले एम्पलीफायर है और सबसे बड़ी बात मैं कह रहा हूँ, आप इसको यूज़ करोगे तो आप मुझे कमेंट करके बताओगे, और जो लोग यूज़ करें वो भी कमेंट करके बताएं ताकि दूसरे साउंड वाले भाई की मदद हो और उनको भी एक अच्छा एम्पलीफायर मार्केट में जब लेने के लिए निकले तो एक अच्छे एम्पलीफायर के वो चयन करें और एंजॉय करें और चिल करें। तो दोस्तों ये तो बात हुई। और इसके ऊपर भी आप जैसे देख सकते हो कि यहाँ पे आपको एक वारंटी का कुछ देखने को मिल जाएगा। तो वारंटी आपको कैसे लेनी है तो आपको इसको स्कैन करना है, वो आगे आपको वीडियो में बता दूंगा कैसे करना है। तो गाइस सबसे पहले आपको अपने बॉक्स के ऊपर एक बारकोड दिखेगा, उसको आपको स्कैन कर लेना है गूगल में जाके, और नहीं तो आप इनकी मेन वेबसाइट पे जाओगे NX Audio लिख के, तो वहाँ पे भी आपको रजिस्टर नाम से एक ऑप्शन डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। फिर इनकी मेन वेबसाइट ओपन होगी और उसके बाद में यहाँ पे आपको अपने एम्पलीफायर के सीरियल नंबर और प्रोडक्ट दोनों एक साथ देखने को मिल जाएंगे, जो आपका एम्पलीफायर का मॉडल नंबर। उसके बाद आपको अपना नाम भरना है जैसे मैं कर रहा हूँ, फिर आपको अपना नंबर डालना है, फिर आपको अपना ईमेल एड्रेस डालना है जो भी आपका ईमेल एड्रेस है। उसके बाद में आपको अपना एड्रेस डालना है जो भी आपका करेक्ट एड्रेस है, और उसके बाद में आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है कि आप कौन से स्टेट से हो। अगर आप यूपी से हो, महाराष्ट्र हो, मैं जैसे राजस्थान से हूँ तो मैं अपना राजस्थान सेलेक्ट कर लूँगा और आपको अपना एड्रेस भी एकदम करेक्ट डालना है। तो ये बहुत ईजी प्रोसेस है। आप जैसे मैं वीडियो कर रहा हूँ वैसे करिए, आपसे मेरा वाला कॉपी पेस्ट मत कर देना, तो क्योंकि मैं तो एक और ऐसे टेम्परेरी भर रहा हूँ उसके अंदर। और उसके बाद में बहुत ईजी है। उसके बाद में आपको अपने सिटी का नेम डालना है। सिटी का नेम डालने के बाद आपके जो पिन कोड नंबर है वो आपको डालना है। पिन कोड आपको नहीं मालूम तो आप अपने गूगल में जाके अपना सिटी का नाम डालोगे या अपने गांव का नाम डालोगे तो जो भी आपका पिन कोड होगा वो शो हो जाएगा। और उसके बाद में आपने ख़रीदा किससे है उसकी डिटेल डालनी है। तो आपके जो डीलर का नेम क्या है और आपको नहीं मालूम तो बिल में देख लीजिए जो आपको बिल मिला है, क्योंकि दुकानदार अगर आपको एम्पलीफायर देगा तो बिल ज़रूर देगा।
उसके बाद में डीलर का सिटी कौन सा है, अगर आपके होम टाउन सिटी से तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो जहाँ से भी सिटी का नाम डाल दो, डीलर के नंबर डाल दीजिए। उसके बाद में आपने कौन सी तारीख को खरीदा था वो आप सेलेक्ट कर लीजिए, जो आपके बिल के ऊपर तारीख है वही डाल लीजिए आप। उसके बाद में एक बिल का फ़ोटो लेके इसी जैसे मैं कर रहा हूँ उसके अंदर आप, जैसे मैंने तो इसमें नहीं किया तो आप इसका बिल का फ़ोटो लेके इसमें डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। वो सब करने के बाद में नीचे आपको एक रजिस्टर का ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे तो ये आपका एम्पलीफायर है जो वारंटी के साथ में रजिस्टर हो जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ईजी प्रोसेस है।
तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त djsanjayjoshi, और अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर नहीं किया साउंड वाले भाई के साथ में, तो जल्दी से वो भी कीजिए। हमारे इंस्टाग्राम फेसबुक आईडी को पेज को फॉलो भी कीजिए, MUSICIAN SANJAY JOSHI नाम से आप सर्च कर, कर सकते हो। और उसके अलावा मैं इसी तरह साउंड के बारे में जानकारी देता हूँ। मैं हूँ आपका दोस्त djsanjayjoshi। जय हिंद, जय भारत, राम राम, नमस्कार, धन्यवाद।